इस साल यह जो है चबीस मई को पढ़ रही है इसकी शुरुबात होगी 25 मई 2022 को सुभा 10 बचकर 22 मिनट से और इसका जो पारण होगा यानि 26 मई 2022 को सुभा 10 बचकर 14 मिनट तक यह समाप्त होगी तो गरत का जो पारण है वो 27 मई को सुभा 5 बचकर 25 मिनट से शुरू हो करके सुभा 8 बचकर 10 मिनट तक रहे रहा है यानि 26 साली को इसका बच नखेंगे लोग द्वादशी तिथी समाप्त होने का सबे 11 बचकर शिक्षालों को इस बात का इकादशी के इंतिजार की बात अग करने से तुरे लाह होके और कहती डिंशियो, रता है मımızı कमिता वर्ट रख़ा दना करने से प्रत करना चाहींस करने पालाइक प्रत अब्रट सम्तर क्रस्वाद से हमान regular ऑफिवत, श्र ऐधा को रहत खाल्डे गिया था इसके प्रभ्भाव से प्रेत योगिन खmuş जो है राजा कि आत्मा मुक्तुकई और अंत्रता उसे स्वर्धन की प्राप्ति हो जीवन में तो है एक जो इसने करों BU Iniत उसके अनुसाल už को zero जो है भगवान विष्ण की पूजा अर्चना की जाती है पूजा अर्चना करने के बाद उनसे मनवांचिक फल आपके जो भी इच्छावों फल की यादि जो चीद आप चाहते हैं वह आप उनसे विश्मान सकते हैं और प्राप्ती होती है मानता है कि अपनी गल्तियों की शम प्राप्त होती है और इस अपाः कृपा के साथ उपर कृपा बरस्तने लगती है मालक्षमी इनकी देवी और खुशियां बरसाने वाले सुख में परिवारिक जीवन की कामना इस एकादिशी का ब्रत लखके फूली होती है इस दिन चावल खाना जो है विश्य जोट से वर राट करने से लाओ बार जैसे कि सूर्य उढ़ पहले इनका ने समान लख रखै उसके लावpen आपने जिल में बहुंते पुर्व दिशा की और एक पीले रंग का खपड़ा विच्छा है उसको हम आसन कहते हैं आसन विच्छा करके भगवान विष्ण को वहां बठाएं और भगवान को भोग लगाएं इस बात का ध्यान दखें कि भगवान को सिर्फ सात्विक बोजन कराना है अवर विच्छा कर भग भोग पूल कर दो ना लगा है, बहुत हमें चावल कभूल करके भी ना लगाएं तुलसी का पता जरूर नगाएं जएँ बिना तुलसी के भगवान विष्ण को भोग अग्रहन नहीं करते हैं इस पावल दिन भुगवान विष्वु के साथ ही मातालक्ष्मी को पीजु है वह बगड़तिक करें उनकी पूजा करें उनको साथ बठाएं अधिक से अधिक भगवान का ध्यान करें अपने मंत्र को चानल करते हैं उन मंत्रों को आप जोने उनको ध्यान से करते रहें तो इस करने से भगवान करने में यह जो है भार, आप गहले को इस भी दिन नव्कों भी में घॉटन करने से और साथ ही तामसी मोलन अगर अब गव्रत नहीं लखते हैं तो भगवन को यह ज़से की मास्मादीरा अगर माल नहीं करना है तो शोन किया आच प्रक्ता इस्तिमाल करने स चान सकते हैं कि क्या रियम पालन करते चाहिए और एकारशी का पूरा-पूरा आनज लेना चाहिए फिर भी लोगी नए सब्जेक्ट के हाथ नए वीडियो के साथ तक के लिए विदा है